कमजोर उत्पादन के चलते कम स्टॉक और बेहतर निर्यात अवसरों के कारण हल्दी की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। जनवरी 2024 में शुरू होने वाली नई फसलों से पहले स्टॉक रिलीज की प्रत्याशा में बाजार में धीमी खरीदारी गतिविधियां देखी गईं। अनुकूल मौसम के कारण फसल की स्थिति में सुधार के दबाव के बावजूद फसल की स्थिति संतोषजनक है। साथ ही जनवरी और मार्च के बीच फसल की उम्मीद की जा रही है। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी द्वारा शुरू किए गए तेलंगाना में हल्दी बोर्ड ने मुख्यालय के स्थान को लेकर महाराष्ट्र में किसानों के बीच चिंताएं बढ़ा दी हैं। हालांकि खरीद गतिविधि के मौजूदा स्तर और घटती सप्लाई के साथ बाजार में मूल्य स्थिरता बनाए रखने की उम्मीद है। दूसरी और विकसित और उभरते दोनों देशों में हल्दी की मांग में तेजी देखी गई है, जिससे निर्यात में 25 परसेंट की बढ़त हुई है। इस साल हल्दी की बुआई में 20 से 25 परसेंट की गिरावट की आशंका है, खासकर महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना जैसे क्षेत्रों में किसानों के बीच बदलती प्राथमिकताओं के कारण माना जाता है। अप्रैल से अक्टूबर 2023 के दौरान हल्दी निर्यात में 2022 की समान अवधि की तुलना में 2.63 परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई, जो एक लाख दो हज़ार एक सौ बासठ दशमलव नौ चार टन थी। अक्टूबर 2023 में हल्दी निर्यात दस हज़ार एक सौ सैंतीस दशमलव सात आठ टन तक पहुंच गया, जो सितंबर 2023 की तुलना में 11.58 परसेंट की वृद्धि दर्शाता है। ऐसे में जानकारों का मानना है कि हल्दी में बाजार 12,000 से 14,000 की रेंज में कारोबार करता दिखाई देगा। Bureau report, Market Times TV.